युहन्ना रचित सू समचार छटवाँ अध्याए इन बातों के बाद यिशु गलील की जील अर्थात तिबरियास की जील के पास गया और एक बड़ी भीड उसके पीछे होली क्योंकि जो आश्चर एकर्म वे बिमानों पर दिखाता था वे उनको देखते थे तवीशु पहार पर चढ़कर अपने चलों के साथ वहां बैठा और यहुदियों के फसै का पर्म निकट था तवीशु ने अपनी आँखे उठा कर एक बड़ी भीड को अपने पास आते देखा और फिलिप्पुस से कहा कि हम इनके भोजन के लिए कहां से रोटी मोल ले आए परंतु उसने यह बात उसे परखने के लिए कही क्योंकि वह आप जानता था कि मैं क्या करूंगा फिलिप्पुस ने उसको उत्तर दिया कि दो सो दिनार की रोटी उनके लिए पूरी भी भी न होगी कि उन में से हर एक को थोड़ी थोड़ी मिल जाए उसके चेलो में से शमौन पत्रस के भाई अंद्रियास ने उससे कहा यहाँ एक रड़का है जिसके पास जव की पांच रोटी और दो मचलिया हैं परंतु इतने लोगों के लिए वे क्या है इश्व ने कहा कि लोगों को बैठा दो उस जगय बहुत घास थी तब वे लोग जो गिंती में लगभग पांच हजार के थे बैठ गए तब इश्व ने रोटीया नी और धन्यवात करके बैठने वालों को बांट दी और वैसे ही मचलियों में से जितने वे चाहते थे बां जो खाने वालों से बच रहे थे उनकी बारह टोकरियां भरी तब जो आश्चर कर्म उसने कर दिखाया उसे वे लोग देख कर कहने लगे कि वे भविश दक्ता जो जगत में आने वाला था निश्चे यही है इश्व यह जानकर कि वे मुझे राजा बनाने के लिए आकर पक जील के पार कफर नहूम को जाने लगे उस समय अंधेरा हो गया था और इश्व अभी तक उनके पास नहीं आया था और आंधी के कारण जील में लहरे उठने लगी सो जब वे खेते खेते तीन चार मील के लगभग निकल गए तो उन्होंने इश्व को जील पर चलते और ना पर चढ़ा लेने के लिए तयार हुए और तुरंत वे नाव उस थान पर जा पहुंची जहां वे जाते थे। दूसरे दिन उस भीड ने जो जील के पार खड़ी थी यह देखा कि यहां एक को छोड़ कर और कोई छोटी नाव न थी और इश्व अपने चेलों के साथ उस न नाव पर न चढ़ा परंतु केवल उसके चेले चले गए थे। तो भी और छोटी नावें तिबरियास से उस जगह के निकट आईं जहां उन्होंने प्रभू के धन्यवात करने के बाद रोटी खाई थी। सो जब भीड ने देखा कि यहां ना इश्व है और ना उसके चेल तो वे भी छोटी छोटी नावों पर चढ़के इश्व को ढूरते हुए कफर नहून को पहुँचे। और जील के पार उससे मिलकर कहा, हे रभी, तू यहां कब आया। इश्व ने उन्हें उत्तर दिया, कि मैं तुम से सच सच कहता हूँ, तुम मुझे इसलिए नहीं ढू जो अनन्त जीवन तक ठहरता है, जिसे मनुष का पुत्र तुम्हें देगा, क्योंकि पिता अर्थात परमेश्वर ने उसी पर चढ़के करें, उन्हों ने उससे कहा, परमेश्वर के कारे करने के लिए हम क्या करें? ईश्व ने उन्हें उत्तर दिया, परमेश्वर का कार यह है कि तुम उस पर जिसे उसने भेजा है विश्वास करो, तब उन्होंने उससे कहा, फिर तू कौन सा चिन्ह दिखाता है, कि हम उसे देख कर तेरी प्रतीती करें कि तू कौन सा काम दिखाता है। हमारे बाप दादों ने जंगल में मनना खाया, जैसा लिखा है कि उसने उन्हें खाने के लिए स्वर्ग से रोटी दी। इश्व ने उन्हें कहा, जीवन की रोटी मैं हूँ, जो मेरे पास आएगा, वह कभी भूका ना होगा, और जो मुझ पर विश्वास करेगा, वह कभी प्यासा ना होगा, परन्तु मैंने तुम से कहा, कि तुमने मुझे देख भी लिया है, तो भी विश्वास नहीं करते। जो कुछ पिता मुझे देता है, वे सब मेरे पास आएगा, और जो कोई मेरे पास आएगा, उसे मैं कभी न निकालूँगा, क्योंकि मैं अपनी इक्षा नहीं, बरन अपने भेजने वाली की इक्षा पूरी करने के लिए स्वर्ग से उत्रा हूँ, और मेरे भेजने वाली की इक्षा यह है, कि जो कुछ उसने मुझे दिया है, उसमें से मैं कुछ नक हूँ, परंतु उसे अंतिम दिन फिर जिला उठाओं, क्योंकि मेरे पिता की इक्षा यह है, कि जो कोई पुत्र को देखे और उस पर विश्वास करे, वह अनंत जीवन पाए, और मैं उसे अंतिम दिन फिर जिला उठाओंगा, सो यहूदी उस पर कुड़कुलाने लगे, इसलिए कि उसने कहा था कि जो रोटी स्वर्ग से उतरी, वह मैं हूँ, और उन्होंने कहा, क्या यह यूसुफ का पुत्र इश्व नहीं, जिसके माता पिता को हम जानते हैं, तो वह क्योंकर कहता ह है कि मैं स्वर्ग से उतर हूँ, इश्व ने उनको उतर दिया कि आपस में मत कुड़कुलाओ, कोई मेरे पास नहीं आ सकता, जब तक पिता जिसने मुझे भेजा है, उसे खीच न ले, और मैं उसको अंतिम दिन फिर जिला उठाओंगा, भविश्व दखताओं के लेखों म परंतु जो परमेश्वर की ओर से है, केवल उसी ने पिता को देखा है, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, कि जो कोई विश्वास करता है, अनंत जीवन उसी का है, जीवन की रोटी मैं हूँ, तुम्हारे बाप दादों ने जंगल में मनना खाया और मर गए, यह वह रोटी है जो स्वर्ग से उत्री है, ताकि मनुष्य उस में से खाय और न मरे, जीवन की रोटी जो स्वर्ग से उत्री, मैं हूँ, यदि कोई इस रोटी में से खाय, तो सरवदा जीवित रहेगा, और जो रोटी मैं जगत के जीवन के लिए दूँगा, वह मेरा मांस है, इस पर के पुत्र का मांस न खाओ, और उसका लोहु न पियो, तुम में जीवन नहीं, जो मेरा मांस खाता और मेरा लोहु पीता है, अनंत जीवन उसी का है, और मैं अंतिम दिन फिर उसे जिला उठाऊंगा, क्योंकि मेरा मांस वास्ताओं में खाने की वस्तु है, और मेरा लोहु वास्तव में पीने की वस्तु है जो मेरा मास खाता और मेरा लोहु पीता है वह मुझ में स्थिर बना रहता है और मैं उसमें जैसा जीवते पिता ने मुझे भेजा और मैं पिता के कारण जीवित हूँ वैसा ही वह भी जो मुझे खाएगा मेरे कारण जीवित रहेगा जो रो जीवित रहेगा। ये बातें उसने कफर नहुम के एक आराध नालाय में उपदेश देते समय कहीं। इसलिए उसके चेलों में से बहुतों ने यह सुनकर कि यह बात नागवार है, इसे कौन सुन सकता है। यिशु ने अपने मन में यह जानकर कि मेरे चेले आपस में इस बात पर कुड़ कुड़ाते हैं, उनसे पूछा, क्या इस बात से तुम्हें ठोकर लगती है? और यदि तुम मनुष के पुत्र को जहां वह पहले था, वहां उपर जाते देखोगे, तो क्या होगा? आत्मा तो जीवन दायक है, शरीर से कुछ लाब नहीं. जो बाते मैंने तु तुम से कहीं हैं, वह आत्मा हैं और जीवन भी हैं, परंतो तुम में से कितने ऐसे हैं, जो विश्वास नहीं करते, क्योंकि इश्य तो पहले ही से जानता था, कि जो विश्वास नहीं करते, वह कौन है, और कौन मुझे पकड़वाएगा? और उसने कहा, इसी लिए मैंने तुम से कहा था, कि जब तक किसी को पिता की ओर से यह बरदान न दिया जाए, तब तक वह मेरे पास नहीं आ सकता. इस पर उसके चेलों में से बहुतेरे उल्टे फिर गए, और उसके बाद उसके साथ न चले. तब ईश्य ने उन बारहों से कहा, क्या तुम भी चले जाना चाहते हो? शमौन पत्रस ने उसको उत्तर दिया, कि हे प्रभु हम किसके पास जाएं, अनंत जीवन की बातें तो तेरे ही पास हैं, और हमने विश्वास किया और जान गए हैं, कि परमेश्वर का पवित्र जन तु ही है. ईश्य ने उन्हें उत्तर दिया, क्या मैंने तुम बारहों को नहीं चुन लिया, तो भी तुम में से एक व्यक्ति शैतान है. यह उसने शमौन इसकरियोती के पुत्र यहुदा के विश्य में कहा, क्योंकि यही जो उन बारहों में से था, उससे पकड़वाने को था.